पाँच साल बाद एक बार फिर वो मौका आने वाला है जब देश की जनता नई सरकार चुनेगी। यानी कि लोकसभा चुनाव का बिगुल बजने में अब कुछ ही वक्त बचा है। ऐसे में राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। यहाँ तक कि चुनाव के करीब आते ही भागम भाग का दौर भी शुरू हो गया है। इसकी शुरुआत बिहार से हुई, जहाँ जीतन राम मांझी के बेटे ने नीतीश की कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है। तो क्या पद छोड़ने के हैं संकेत? देखते हैं ये रिपोर्ट।
जीतन राम मांझी का सियासी इतिहास बताता है कि वो फायदा देखते हुए दल बदल करते हैं। अब उन्हीं के पद चिन्हों पर उनके बेटे डॉक्टर संतोष सुमन चलते नजर आ रही हैं, जिन्होंने चुनाव से पहले नीतीश कैबिनेट से इस्तीफा देकर सियासी सरगर्मियों को और बढ़ा दिया है। हालाँकि उन्होंने अभी तक दल बदल नहीं किया है। सुमन अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री थे। बिहार में पार्टी के चार विधायक हैं। इस्तीफा देने के बाद संतोष सुमन ने कहा है कि नीतीश कुमार हमारा अस्तित्व खत्म करना चाहते हैं। वे हमारी पार्टी हम का विलय अपनी पार्टी जनता दल यूनाइटेड में करवाना चाहते हैं। पार्टी को बचाने के लिए हमने इस्तीफे का विकल्प चुना है। अभी हम सरकार से अलग हुए हैं, महागठबंधन से नहीं। महागठबंधन में रहना है या नहीं, ये लालू और नीतीश तय करेंगे। सूत्रों के मुताबिक मांझी के एनडीए में जाने की चर्चा है। वहीं एनडीए में जाने के सवाल पर संतोष सुमन ने कहा कि इस पर कोई फैसला नहीं हुआ है। हम अकेले भी चुनाव लड़ सकते हैं। फिलहाल हम महागठबंधन के साथ हैं। हम तो रहना चाहते हैं, लेकिन बड़ी पार्टियां जेडीयू और आरजेडी हमको नहीं रखना चाहती है। जहां एक तरफ त्याग पत्र के बाद दल बदल के संकेत मिल रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश कैबिनेट के विस्तार की भी चर्चा तेज है। इस्तीफे के बाद deputy CM Tejashwi Yadav CM Nitish Kumar से मिलने पहुंचे। दोनों में चर्चा हुई। फिर सरकार में शामिल सभी दलों की मीटिंग बुलाई गई। इसमें एससी एसटी कल्याण विभाग का प्रभार किसे दिया जाए, उस पर चर्चा हो रही है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस और जेडीयू के कोटे से मंत्री बनाए जाएंगे। विस्तार के इन संकेतों से साफ है कि नीतीश गठबंधन को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहे हैं। DB Live की रिपोर्ट।